Screw Compressor की जो सीरीज चली आ रही है उसको आगे बढ़ाते हुए इस वीडियो में भी हम देखने वाले हैं Hanbell RC two series screw compressor के Internal और External पार्ट्स, जो कि आप ये सामने देख पा रहे हैं। तो इस वीडियो में डिटेल में डिकोड करेंगे एक एक पार्ट को कि किस तरीके से जो compressor हैं या उसके External Internal पार्ट्स हैं अटैच होते हैं और कैसे ये मिलकर वर्क करते हैं और एक compressor को रन कराते हैं। इसमें आपको कई सारे डिज़ाइंस देखने को मिलते हैं जो कि आप ये सामने देख पा रहे हैं। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि इससे पहले इसी compressor के ऊपर तीन चार वीडियोस अपलोड हो चुके हैं चैनल पे, उनको जाके ज़रूर देखिएगा अगर आपको जानना है Screw Compressor के बारे में, और वो वीडियो उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जितनी ये वाली वीडियो होने वाली है। तो चारों को ज़रूर देखिएगा, या इनसे पहले जो वीडियो अपलोड हो रखी हैं उनको ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आप Screw Compressor के बारे में और ज़्यादा जान पाएँ। तो सामने आप ये compressor देख पा रहे हैं, मैं आपको जूम इन करके दिखा देता हूँ। तो इनमें कुछ पार्ट्स ऐसे हैं जो कि मैं पहले बता चुका हूँ, खास करके जो सेंसर्स वाले पार्ट हैं, Loading unloading वाला पार्ट है, मैं डिटेल में समझा चुका हूँ। उनके लिए मैंने सेपरेट अलग वीडियोस बना रखी हैं, अलग-अलग वीडियोस बना रखी हैं, तो उनको जाके ज़रूर देखिएगा क्योंकि उनको यहाँ पर हम डिस्कस नहीं करने वाले हैं। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हम इनके पार्ट्स को देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबको अलग से डिसेंबल किया गया है और इनको मैं एक एक करके आपको यहाँ पर सामने डिकोड करने वाला हूँ। तो सबसे पहले देख लेते हैं इसके Internal पार्ट, जो कि मैंने पहले दिखा रखा है, बट आपको थोड़ा सा रिवीजन हो जाएगा। और उसके बाद इस पॉइंट पे आके हम दोबारा से देखेंगे कि इसके External पार्ट पे कौन-कौन से एसेसरीज ऑप्शनल या स्टैंडर्ड्स जो भी एसेसरीज होती हैं वो अटैच होती हैं। तो ये है compressor का Internal व्यू, जहाँ पर आपको इसका इनर पोर्शन देखने को मिलता है, जैसे कि motor coil, compression chamber, sliding valve, जो स्क्रू हेलिकल्स होते हैं, ऑयल कहाँ पर स्टे करता है, जो Internal ऑयल सेपरेटर होता है, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। मैं आपको दोबारा से रिवीजन करा देता हूँ। ये मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था, जो कि Loading unloading वाला वीडियो था, और वहाँ पर मैंने आपको डिटेल में दिखा रखा है कि किस तरीके से जो Screw Compressor का कैपेसिटी कंट्रोल सिस्टम होता है, जो सैंडलॉर्ड वॉल्स होते हैं, उनके थ्रू किस तरीके से स्लाइडिंग वॉल को ऑपरेट किया जाता है और एक compressor की कैपेसिटी को कंट्रोल किया जाता है Loading या unloading के लिए। तो चलिए ज़्यादा डिटेल में ना जाते हुए हम यहाँ पर सीधे पार्ट को डिकोड करते हैं। तो सबसे पहले मैंने आपको एक चीज़ बताई थी उस वीडियो में कि compressor को हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला इसका ये सक्शन वाला पोर्शन, उसके बाद आपको एक कंप्रेशन चैम्बर देखने को मिलता है जहाँ पर रेफ्रिजरेंट कंप्रेस होती है, और एक होता है आपका डिस्चार्ज पोर्ट या डिस्चार्ज साइड, जहाँ से आपका रेफ्रिजरेंट आउट होता है किसी compressor से। तो आपका सक्शन साइड में आपको मोटर देखने को मिलती है, या जो कॉइल होती है जो रोटर को घुमाने का काम करेगी, वो आपको सक्शन साइड पे देखने को मिलती है। यहाँ पर नंबर तीन आपको दे, जो देखने को मिल रही है, और इसी के साथ आपको एक सक्शन फिल्टर देखने को मिलता है। आगे बढ़ेंगे तो आपको दो बैरिंग्स देखने को मिलते हैं यहाँ पर।
और ये रोटर हेलिकल्स हैं जो कि रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करने का काम करते हैं। नीचे आपको एक ऑयल फिल्टर देखने को मिलता है, ऊपर एक स्लाइडिंग वाल्व, और ये जो है Internal ऑयल सेपरेटर है। एक External ऑयल सेपरेटर भी होता है, अभी आगे चल के मैं आपको दिखाने वाला हूँ। रेफ्रिजरेंट की डायरेक्शन आपको पता है, ये सक्शन से होते हुए इस कंप्रेशन चैम्बर में जाएगी, Compressor चैम्बर में रेफ्रिजरेंट कंप्रेस होगी और डिस्चार्ज पोर्ट से होते हुए बाहर निकल जाएगी। ये जो आपको पतली कॉपर ट्यूब्स देखने को मिलती हैं और ये जो 4950 नंबर है ये आपके सैनलॉइड वॉल्स हैं जो कि Loading unloading वाले कॉन्सेप्ट में काम में आते हैं। वो आप जाके उस वीडियो में ज़रूर से देख लीजिएगा। तो चलिए अब बढ़ते हैं और आगे और देखते हैं इनके पार्ट्स को। एनआरवी या चेक वाल, आपने इस वर्ड को ज़रूर सुना होगा, बहुत जगह पे इस्तेमाल किया जाता है और इनको उस पॉइंट पे लगाया जाता है जहाँ पर आपको किसी भी लिक्विड को, जिस लिक्विड को वापस आने से रोकना होता है। वापस आने से का मतलब है जब Compressor आप शट डाउन करते हैं तो रेफ्रिजरेंट का जो बैक फ्लो है वो वापस से Compressor की तरफ ना आए, तो वहाँ पर आपको कुछ इस तरीके के चेक वाल देखने को मिलते हैं जो कि आप ये सामने देख पा रहे हैं। इसको डिस्चार्ज पोर्ट पे, सक्शन पोर्ट पे लगाया जाता है जो कि रेफ्रिजरेंट के बैक फ्लो को रोकते हैं, बैक प्रेशर को रोकते हैं जब आपका Compressor शट डाउन होता है। आप ये सामने देख सकते हैं कुछ इस तरीके का डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है। ऊपर वाला आपका सक्शन के लिए है, ये वाला सक्शन वाला डिज़ाइन है ऊपर, ये आप देख सकते हैं। और नीचे अगर आप देखेंगे यहाँ पर ये डिस्चार्ज वाला डिज़ाइन आपको देखने को मिलता है। ऑयल लेवल स्विच External और Internal दोनों तरीके के आपको देखने को मिलते हैं, क्योंकि आपके ऑयल फिल्टर या ऑयल जो होता है आपके Compressor के अंदर स्टे करता है और काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है। लुब्रिकेशन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है Compressor के लिए, क्योंकि वहाँ पर आपको माइनर जो पार्ट्स होते हैं या जो मूविंग पार्ट्स होते हैं उसके अंदर फ्रिक्शन को कम करने के लिए या वियर एंड टीयर को कम करने के लिए लुब्रिकेशन की ज़रूरत होती है। तो वहाँ पर ऑयल का लेवल कम ना हो तो उसके लिए कुछ इस तरीके के सेंसर्स कह सकते हैं आप इनको, ऑयल लेवल स्विच लगाया जाता है और उनके थ्रू देखा जाता है कि जो ऑयल का लेवल है वो कहीं कम तो नहीं हो रहा है। तो आप ये सामने देख सकते हैं, मैं जूम इन करके दिखा देता हूँ। ये इसका ऑयल लेवल स्विच आपको देखने को मिलता है Compressor का, और ये Internal ऑयल लेवल स्विच है जो कि आप ये सामने देख पा रहे हैं। और इसके कुछ पार्ट्स आपको देखने को मिलता है, ऊपर थ्रेड है, बीच में आपको एक ओ रिंग देखने को मिलती है, sensor rod, Teflon ring, sensor direction आपको देखने को मिलता है। सेंसर डायरेक्शन आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक एरो देखने को मिलता है आपको किस तरीके से इसको इंस्टॉल कर, इंस्टॉल करना होता है। ये एक फ्लॉट वाल्व है और ये एक सी क्लिप है। External ऑयल सेपरेटर जो कि आप ये सामने देख पा रहे हैं, ये एक ये एक आपका External ऑयल सेपरेटर है, जो कि थोड़ा कॉस्टली होता है, इसलिए हर एक चिलर में आपको नहीं देखने को मिले शायद। अगर देखने को मिलेगा तो कुछ इस तरीके का आपको डिज़ाइन देखने को मिलता है, वर्टिकली या हॉरिजॉन्टली, और ये इंस्टॉल किसी किसी भी तरीके से हो सकता है। तो इसमें भी आपको एक ऑयल लेवल स्विच देखने को मिलता है, उसकी पोजीशन मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ इस तरीके की यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जूमिंग करके दिखा रखा है, तो आप ये सामने देख सकते हैं, यहाँ पर एक ऑयल लेवल स्विच लगा हुआ है। उसके थ्रू Compressor के अंदर जो ऑयल का लेवल है उसको सेंस किया जाता है, या जो External ऑयल सेपरेटर है उसके अंदर सेंस किया जाता है। अगर ऑयल का लेवल कम होता है तो ये माइक्रो जो कंट्रोलर होता है उसको कमांड भेजेगा, जिससे कि आपको इसके ऊपर काम करना होगा। अगर ऑयल का लेवल कम होता है तो ऑयल को चार्ज करना होता है Compressor या ऑयल सेपरेटर के अंदर, जिससे कि आपके Compressor को कोई भी प्रॉब्लम आगे चल के नहीं देखने को मिलेगी। तो ऑयल से रिलेटेड और भी सेंसर्स होते हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया ऑयल लेवल स्विच, उसी तरीके से एक और सेंसर होता है ऑयल फ्लो स्विच, जो कि ऑयल के फ्लो को सेंस करता है। आप सामने देख सकते हैं यहाँ पर outline of oil flow switch देखने को मिलता है, थोड़ा सा ब्लर हो रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का सेंसर आपको देखने को मिलता है ऑयल के फ्लो को सेंस करने के लिए, जो कि डायरेक्शन को देखेगा कि जो ऑयल का फ्लो है वो किस तरीके का है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक installation of oil flow switch दिखा रखा है। तो जो ऑयल है वो पूरे सिस्टम में रन करेगा refrigerants के साथ, तो उसका जो चिलर के अंदर जो ऑयल घूम रहा है, चाहे वो evaporater में, condenser जहां भी जा रहा है, उसको वापस से Compressor में आना होता है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर Compressor में वापस ऑयल नहीं आता है तो Compressor के अंदर ऑयल की कमी के वजह से जो मूविंग पार्ट है उनमें फ्रिक्शन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है, जिसके वजह से वो टूट सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर आपको एक सिस्टम देखने को मिलता है, एक चेक वाल आपको देखने को मिलता है, ऑयल सेपरेटर है आपका, और यहाँ पर एक्सपेंशन वाल, ऑयल कूलर, एक फिल्टर, सैनोड वॉल और फ्लो स्विच देख, two compressor oil return port देखने को मिलता है। तो इस diagram के थ्रू आप देख सकते हैं किस तरीके से जो ऑयल है या उसका जो फ्लो है वो एक Compressor या एक पूरे चिलर में रन करता है और वापस से Compressor में आना इसका कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मिनिमम प्रेशर वाल्व MPV, तो सर्दियों के टाइम का आपको पता है बाहर का जो एम्बिएंट टेम्परेचर होता है वो बहुत कम होता है, जिसके वजह से आपको कंडेंसिंग प्रेशर या जो डिस्चार्ज प्रेशर होता है वो काफ़ी कम देखने को मिलता है, या जो कंडेंसिंग टेम्परेचर होता है वो काफ़ी कम देखने को मिलता है, जिसके वजह से डिस्चार्ज साइड और जो सक्शन साइड है उसके बीच का जो डिफ्रेंशिएट, डिफरेंशियल प्रेशर है वो काफ़ी कम हो जाता है। तो इसको इसकी जिसके वजह से आपका Compressor प्रॉपर तरीके से लोड में नहीं आ पाता है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कुछ इस तरीके के सेंसर को इस्तेमाल में लिया जाता है, जो कि डिस्चार्ज साइड और सक्शन साइड के बीच में एक प्रेशर को या जो डिफरेंशियल प्रेशर है उसको बढ़ाता है और आपके जो Compressor है उसको प्रॉपर तरीके से रन करने के लिए इस सेंसर की ज़रूरत पड़ती है, जो कि है M P V minimum pressure valve. आप ये सामने देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये इंस्टॉल होता है।
यहाँ पर आपको डायरेक्शन देखने को मिलती है रेफ्रिजरेंट की। ये ऑयल सेपरेटर से इंटर करने वाली रेफ्रिजरेंट है, ये condenser को जाने वाली पाइपलाइन है जो कि रेफ्रिजरेंट यहाँ से इंटर करेगा, यहाँ से condenser की तरफ बढ़ेगा। यहाँ पर आपको ये सेंसर देखने को मिल जाता है जो कि क्रिएट करेगा सक्शन और डिस्चार्ज साइड, सक्शन साइड और डिस्चार्ज साइड के बीच के जो डिफरेंशियल प्रेशर है उसको बढ़ाने का काम करेगा। तो Internal पार्ट आपने देख लिए हैं, आपको समझ में आ चुके होंगे। अब देख लेते हैं इनके External पार्ट और इसमें किस तरीके की एडिशनल एसेसरीज को अटैच किया जाता है वो भी इम्पोर्टेंट है। तो जैसे मैंने अभी पहले आपको External जितने भी पार्ट्स थे वहाँ पर मैंने आपको दिखाया था diagrams में कि हम compressor को तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो Internal, Internal में आपने देख लिया, आप External में किस तरीके से करना है। तो ये इसका सक्शन साइड है, ये इसका डिस्चार्ज साइड, और जितना बीच का पोर्शन आपको देखने को मिलता है ये इसका compressor चैम्बर है जहाँ पर रेफ्रिजरेंट कंप्रेस होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सक्शन साइड से। तो यहाँ पर जो, अ, सक्शन साइड और डिस्चार्ज साइड का पोर्ट है वो देखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। डिज़ाइन में आपको बस एक इतना ही डिफरेंस देखने को मिलेगा इस वाले डिज़ाइन में, जो आगे मैं अभी चल के दिखाऊंगा वो वाले डिज़ाइन में, कि जो सक्शन और डिस्चार्ज साइड का पोर्ट है वो थोड़ा सा आपको डिफरेंट देखने को मिलता है। यहाँ पर compressor के टॉप में यानी कि ऊपर की साइड में आपको सक्शन और डिस्चार्ज पोर्ट देखने को मिलता है। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सबसे ऊपर ये आपका ये स्टॉप वाल्व है, ये सक्शन साइड का है और ये डिस्चार्ज साइड, डिस्चार्ज साइड का है। यहाँ पर बीच में आपको गैस्केट्स देखने को मिलती हैं जो कि, अ, जो सीलिंग का काम है काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है कि कहीं से भी रेफ्रिजरेंट लीक ना हो और दो पार्ट्स के बीच में एक प्रॉपर जो सीलिंग है वो बन पाए, तो इन गैस्केट्स के थ्रू ये कंप्लीट होता है। सक्शन फिल्टर आपको देखने को मिलता है, उसके बाद फिर से एक गैस्केट देखने को मिलेगी और ये जितने भी पार्ट हैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से अगर हम इसको अलाइन करें एक साथ तो ये इस पोर्ट पे जाके अटैच हो जाएगी। अब डिस्चार्ज पोर्ट देख लेते हैं। तो डिस्चार्ज पोर्ट यहाँ पर आपको अलग से ये वाला जो पार्ट है यहाँ पर मैंने आपको दिखाया था एक Internal ऑयल सेपरेटर देखने को मिलता है, कार्टिलेज देखने को मिलती है, उसके जस्ट ऊपर देखने को मिलेगा। ये इंपॉर्टेंट है कि किस पॉइंट पे डिस्चार्ज पोर्ट बना हुआ है। आगे, आगे चल के अगर आप देखेंगे थोड़ा सा डिफरेंट आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको एक चेक वाल्व देखने को मिलता है जो कि मैंने अभी आपको बताया था, जो कि रेफ्रिजरेंट जब compressor आपका बंद होता है रेफ्रिजरेंट के बैक प्रेशर को, बैक फ्लो को रोकता है। सेम एज यहाँ पर स्टॉप वाल्व देखने को मिलता है। तो ये स्टॉप वाल्व क्या काम करते हैं, जब आपको compressor पे कुछ काम करना हो या कुछ फॉल्ट आता है तो आप इन स्टॉप वाल्व के थ्रू रेफ्रिजरेंट के पाथ को ब्लॉक कर सकते हैं। रेफ्रिजरेंट को पाथ को ब्लॉक करने का मतलब यह है, अगर रेफ्रिजरेंट यहाँ से इंटर करता है और यहाँ से एग्जिट करता है तो आप इनको जब बंद कर देंगे तो ना तो रेफ्रिजरेंट यहाँ से इंटर करेगा और आप इसको बंद कर देंगे तो रेफ्रिजरेंट ना तो एग्जिट करेगा। आप compressor एक तरीके से पूरा कट जाएगा आपके पूरे रेफ्रिजरेंस, रेफ्रिजरेशन जो साइकिल होती है उससे। तो इसलिए यहाँ पर इन स्टॉप वाल्व का एक इम्पोर्टेंस रहता है।
गैस्केट्स आपको देखने को मिलती है सीलिंग के लिए। अब देख लेते हैं इसका जो कंप्रेशन वाला चैम्बर है, ये यहाँ पर क्या क्या चीज़ें अटैच होती है और ये ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर ऊपर देखेंगे, ये वो सैंडनॉल्ड्स वॉल वॉल्स हैं जो कि Loading unloading वाले कॉन्सेप्ट में वर्क करते हैं। तीन, चार, एक, दो। यहाँ पर आपको डुअल कैपेसिटी कंट्रोल और जो स्टेपलेस कैपेसिटी कंट्रोल सिस्टम है वो देखने को मिलता है। नीचे अगर आप देखेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑयल फिल्टर के लिए पोर्ट देखने को मिलेगा और यहाँ पर ये ड्रेन करने के लिए एंगल वाल आपको देखने को मिलता है। ऑयल कूलर आउट तो यहाँ पर एक लिक्विड इंजेक्शन सिस्टम होता है, एक ऑयल कूलिंग सिस्टम भी होता है। ऑयल कूलिंग सिस्टम के लिए यहाँ पर आपको कुछ पोर्ट्स देखने को मिलते हैं जो इन आउट आपको देखने को मिलती है। लिक्विड इंजेक्शन के लिए बताऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो लाइन आपको देखने को मिल रही है, ये ये जो पार्ट है ये लिक्विड इंजेक्शन का है। लिक्विड इंजेक्शन के अंदर भी आपको दो टाइप के लिक्विड इंजेक्शन देखने को मिलते हैं, एक मोटर साइड के लिए और दूसरा होता है आपका ये ये Compressor चैम्बर के लिए है। और लिक्विड इंजेक्शन मैंने आपको बताया है किस लिए इंस्टॉल किया जाता है, जहाँ कहीं भी आपको पता लगता है कि जो टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सीड करता है या आपको वहाँ पर या उस उस पार्ट पे आपको कूलिंग की ज़रूरत होती है या एक तरीके की कूलेंट की ज़रूरत होती है, तो वहाँ पर लिक्विड इंजेक्शन सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसके थ्रू जो ठंडी refrigerants होती है उसको इंटर कराया जाता है उस साइड पे जहाँ पर आपका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है, जैसे कि एक Compressor चैम्बर और ये आपका कॉइल वाला साइड, क्योंकि कॉइल को अगर कॉइल का टेम्परेचर ज़्यादा एक्सीड हो जाएगा तो कॉइल के बर्न आउट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। Compressor चैम्बर में तो टेम्परेचर हाई रहता ही है, क्योंकि यहीं पर आपकी जो refrigerants है उसको उसका प्रेशर बढ़ता है या उसको कंप्रेस किया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये part coil oil cooler in के लिए है, ये वाला पोर्ट आपका ऑयल कूलर आउट के लिए है। यह पोर्ट आपने देख लिए। ये जो पॉइंट आपको देखने को मिल रहा है ये ऑयल कूलर के लिए है। यहाँ पर आपको स्टॉप पिन, ओ रिंग, प्लग देखने को मिल जाता है। आगे बात करते हैं, ये मैंने आपको दिखा दिया इतना पार्ट। अब इसका थोड़ा सा बैक साइड देख लेते हैं, जहाँ पर आपको एक टर्मिनल बॉक्स देखने को मिलता है। ये टर्मिनल बॉक्स, और ये टर्मिनल बॉक्स मैंने ऑन फील्ड आपको पिछली वीडियो में बता रखा है, जहाँ पर मैंने आपको वो मॉड्यूल दिखाया था I N T sixty nine H B Y. अगर आपको याद हो, अगर आपने पिछली वीडियो देख रखी होगी तो आपको ये टर्मिनल बॉक्स अच्छे से याद होगा, जहाँ पर थ्री फेज सप्लाई और वो मॉड्यूल देखने को मिलता है, रीसेट बटन देखने को मिलता है, पीटीसी सेंसर्स जो होते हैं वो देखने को मिलता है। तो इतना कुछ इस टर्मिनल बॉक्स के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। ये वो डिस्चार्ज पोर्ट, सक्शन पोर्ट है, जो कि अभी मैंने आपको ऊपर दिखाए थे, वहाँ पर डिसेंबल्ड थे, यहाँ पर एक असेंबल्ड कर दिए गए हैं। ये वो पोर्ट है आपका लिक्विड इंजेक्शन के लिए। यहाँ पर अगर आप देखेंगे सक्शन साइड पे कुछ और आपको पोर्ट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि ये एक एंगल वाल, यहाँ पर refrigerants को चार्ज करने के लिए एक service वाल देखने को मिलता है, एक कनेक्टर के लिए यहाँ पर देख, देख सकते हैं पोर्ट है।
और यहाँ पर एक पोर्ट अगर आप ये देखें तो ये इको स्टॉप वाल्व है, Economiser का इस्तेमाल किया जाता है, उसके लिए यहाँ पर आपको एक पोर्ट देखने को मिलता है। इसमें एक मफलर का इस्तेमाल भी किया जाता है, वो सारी अटैचमेंट जो Economiser सिस्टम होता है उसके लिए कनेक्ट होता है। और ड्रेनेज सिस्टम ऑयल फिल्टर के लिए या ऑयल ऑयल जो अगर ड्रेन करना हो तो ये एंगल वाला आपको देखने को मिलता है। एक ऑयल हीटर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ऑयल को गर्म रखने के लिए। तो ये इतना कुछ आपको इस डिज़ाइन के अंदर देखने को मिल जाता है। चलिए अब जल्दी से देख लेते हैं इसका दूसरा डिज़ाइन जो कि है R C two ten ten twenty, eleven thirty, twelve seventy, fifteen thirty. तो ये थोड़ा सा आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा ऊपर वाले से। मैंने आपको बताया था कि जो डिस्चार्ज साइड और जो सक्शन साइड होती है उसमें थोड़ा सा चेंज कर दिया जाता है। अगर आप यहाँ देखेंगे ये डिस्चार्ज साइड है, अब जो सक्शन साइड है वो ऊपर ना रख के यहाँ साइड पे रखी हुई है, साइड वाइज हॉरिजॉन्टल रख दी गई है। डिस्चार्ज पॉइंट पहले ऊपर यहाँ था, अब यहाँ पर कर दिया गया है। अगर आप ध्यान से देखेंगे पहले इस साइड पे था, अब ये जस्ट Compressor चैम्बर के ऊपर रख दिया गया है। बाकी आपको सब कुछ सेम देखने को मिलेगा। ये आपका ऑयल कूलर के इनलेट है, ये आपका एग्जिट देखने को मिलता है ऑयल, ऑयल कूलर के लिए। नीचे आपको एक ऑयल फिल्टर देखने को मिलता है, सैंडलॉर्ड वॉल्स, और इस साइड पे आपका पूरा ये, ये जो पोर्शन है ये आपका सक्शन साइड का है, जिसमें आपको suction filter, gasket, bushing, suction flat सब देखने को मिल जाती है। डिस्चार्ज पॉइंट की बात करें तो ये वो डिस्चार्ज पॉइंट है, कुछ इस तरीके से असेंबल्ड हो जाएगा ये। बैक साइड पे आपको एक टर्मिनल बॉक्स देखने को मिलेगा। लिक्विड इंजेक्शन सिस्टम, उसके लिए आपको यहाँ पर इस तरीके का पोर्ट देखने को मिल जाता है। ये आपका कंप्रेशन चैम्बर के लिए है। दूसरा अगर आप यहाँ ऊपर देखें, ये आपका ये इस साइड पे कनेक्ट होगा, जो कि आपका कॉइल या मोटर के लिए रहता है। ये इसका बैक साइड है, डिस्चार्ज पोर्ट, और यहाँ पर आपका साफ दिख रहा है ये सक्शन पोर्ट, उस साइड पे नहीं देखने को मिल रहा था, पर यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये आपका ड्रेन वाल, स्लाइड ग्लास, यहाँ पर साइड ग्लास आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपका ये टर्मिनल बॉक्स है। तो कुछ इस तरीके के ये इसके पार्ट्स हैं। I hope आपको समझ में आ चुका होगा। Internal External मैंने दोनों दिखा दिए हैं। और यहाँ पर आपको ये जो है डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाता है सैंडलॉर्ड वाल्व से रिलेटेड, जो कैपेसिटी कंट्रोल सिस्टम मॉड्यूल है उससे रिलेटेड। और अगर आपको Compressor के अंदर refrigerant की जो refrigerant को कंट्रोल करने की जो मॉड्यूल सिस्टम होता है उसको समझना है तो पिछली जो वीडियोस हैं उनको जाके ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं वो Screw Compressor को समझने के लिए, क्योंकि Compressor के पार्ट्स को समझना उतना ही इंपॉर्टेंट है, उसके अंदर जो सिस्टम वर्किंग process में होता है उसको समझना भी उतना ही इंपॉर्टेंट है पूरे एक Compressor की वर्किंग प्रिंसिपल को समझने के लिए। तो जितने भी पार्ट्स मैंने इस Compressor से रिलेटेड बनाए हैं वो हर एक Screw Compressor में आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलेंगे, कुछ ना कुछ पोर्शन आपको देखने को मिलेगा, तो इन वीडियोस को जाके ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर हमने जितने भी डिटेल थी Compressor के Internal External पार्ट की वो समझ ली है, और आगे चल के ये हमें बहुत काम में आने वाली है।
तो चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट था, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। मिलते हैं इसी तरीके की और इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियोस के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद।